आज हम लोग कार्डामोन के बारे में पढ़ेंगे। कल उसकी कल्टीवेशन प्रैक्टिस और इम्पोर्टेंट पॉइंट के बारे में। साइंटिफिक नेम है स्मॉल कार्डामोन को क्वीन ऑफ स्पीसीज स्पाइसेस कहते हैं, इलिट्रिया कार्डामोमम और मैटॉन। आप ये तो क्वीन ऑफ स्पाइसेस, अच्छा आप लोग ये बताइए कि किंग ऑफ स्पाइसेस क्या होता है, ठीक है, ये आप कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। फैमिली जिंजीबेरेसी, ओरिजिन क्या है, Western Ghat of South India, chromosome number है 48, प्लांट पार्ट इसके कैप्सूल और सीड को यूज करते हैं, केमिकल सीनियोल प्रेजेंट होता है। Climate and soil, the crop thrives well in the region of high rainfall 150 to 250 centimetre का जहाँ रेनफॉल होगा, और टेम्परेचर 15 डिग्री सेल्सियस से 35 डिग्री सेल्सियस, और रिलेटिव ह्यूमिडिटी 75 टू 90 परसेंट और 600 से 1200 एबव एम एस एल। तो ये मोस्टली ये जो कंडीशन है ये पाई जाती है कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु रीजन में। कार्डामोन के लिए पीएच चाहिए 5.5 टू 6.5। कार्डामोन ह्यूमस रिच सॉइल में अच्छा होता है। और इसके टाइप और कल्टीवर्स कौन कौन है, बेस्ड ऑन एडेप्टेबिलिटी, नेचर और panicle, shape and size of cap capsule, the cultivar are categorized into Malabar, Mysore and Bazuka. Malabar में क्या होता है, प्रोस्ट्रेट पेनिकल होता है जो कर्नाटका रीजन में ज़्यादा पाया जाता है, और मैसूर जो कल्टीवार होता है उसमें इरेक्ट पेनिकल होता है जो केरला और तमिलनाडु रीजन में, और बजूका जो होता है नेचुरल हाइब्रिड होता है दोनों मालाबार और मैसूर टाइप का, ये सेमी इरेक्ट टाइप का होता है जो मोस्टली केरला में पाया जाता है। स्मॉल कार्डामोन सैड लविंग प्लांट है, हर्बेसियस पेरिनियल प्लांट है, लार्ज प्रोड्यूसर एंड एक्सपोर्टर जो होता है ग्वाटेमाला होता है, और इंडिया में जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग है वो केरला है। एरिया उसका 78,000 हेक्टेयर है और प्रोडक्शन 22,000 मिलियन टन है। इसका प्रोपागेशन कैसे करेंगे? इसका प्रोपागेशन जनरली वेजिटेटिव के थ्रू किया जाता है, सकर्स के थ्रू। सकर्स ज़्यादा प्रेफरेबल है। Production of planting material from seed and through tissue culture, ये भी एक अल्टरनेटिव मेथड है, बट ये थोड़ा सा टिश्यू सीड के थ्रू काफ़ी लंबा टाइम लग जाता है, बट टिश्यू कल्चर अभी अभी के टाइम में काफ़ी कमर्शियली ग्रो किया जा रहा है। सीडलिंग प्रोपागेटेड प्लांट पेरेंट के आइडेंटिकल नहीं होते। क्लोनल नर्सरी में क्या होता है कि large scale multiplication, high yielding variety और सिलेक्शन करते हैं। प्लांटिंग यूनिट क्या होता है, growing up tiller and portion of rhizome and developing a shoot. Sucker multiplication start from first week of March to September. इसका सकर का मल्टीप्लिकेशन हमेशा मार्च से सितंबर के बीच में होगा। और the site selected should be open well drain area adjacent to perennial water source. एक तो ओपन होना चाहिए जहाँ सनलाइट इजीली आ सके, वेल ड्रेन होना चाहिए। वेल ड्रेन इसलिए होना चाहिए क्योंकि अगर वो वहाँ ड्रेनेज नहीं होगा तो वहाँ पे फंगल अटैक होने की संभावना ज़्यादा है। Trench with a wide of depth seven forty five centimetre and convenient length, मतलब जिसको भी जो सुविधा अनुसार लगे उस हिसाब के लेंथ को आप फील्ड कर दीजिए टॉप सॉइल से, सैंड से और डिकम्पोस्ट कंपोस्ट से।
The planting unit are planted at a spacing 1.8 meter to 0.6 meter in the trench, and to protect the planting unit from direct sunlight and desiccation, overhead set pandal need to be provided. ये तो ट्रेंच का स्पेसिंग हो गया, बट उसको क्या करना चाहिए, बहुत वहाँ काफ़ी कभार क्या होता है, काफ़ी तेज़ हवाएं चलती है, तो उसके लिए उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, कुछ ना कुछ ऐसे पंडाल सिस्टम को डेवलप किया जाना चाहिए ताकि वहाँ डायरेक्ट इफेक्ट ना हो। For better establishment of sucker, irrigation once in a fortnight. Fortnight का मतलब होता है पंद्रह दिन में। Apply fertilizer forty eight, forty eight, ninety six gram N P K per sucker in two to three splits starting from two month after planting. यानी दो प्लांटिंग कर दिए उसके दो महीने तक कुछ नहीं करना है। दो महीने के बाद क्या करना है, उसमें इस फोर्टी एट, फोर्टी एट और नाइन्टी सिक्स ग्राम एन पी के डालना है। नीम केक होता है hundred to one fifty gram per plant. Neem cake इसलिए डालते हैं, कभी कभार क्या होता है कि निमेटोड्स वगैरह का भी इफेक्ट काफ़ी देखने को मिलता है, इसलिए नीम केक काफ़ी हेल्पफुल होता है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। एवरेज पंद्रह से बीस good quality of planting unit produce from a mother clump within a ten month of planting. इसकी कुछ वैरायटीज़ निकली गई है। आईसीआर के इंस्टीट्यूट है, Indian Institute of Spices Research का रीजनल स्टेशन है, अपांगुला, कोडागू, कर्नाटका में है। अपांगुला एक स्पेशल, अपांगुला एक जगह है, उसके नाम पे ही वैरायटी डेवलप की गई है। तो वैरायटी अपांगुला वन जो मालाबार टाइप है, suitable for intensive cultivation both under monocrop और मिक्स क्रॉप। या तो सिंगल मोनोक्रॉप मतलब क्या हो गया, सिंगल क्रॉपिंग करते हैं, मिक्स क्रॉप मतलब दो क्रॉप को साथ में लेते हैं। अर्ली मैच्योरिंग होता है, high adaptive and produce 89% bold capsule. Appangula two Malabar type है, resistant to cardamom, all cardamom growing tract of of mosaic virus and katte katte disease. I S R Avinash Malabar type है, राइजोम रॉट रेजिस्टेंट है, high yielding and suitable for planting in valley. I S R Vijeta क्या है, मालाबार टाइप है, कार्डामोन और आई सी आर की इंस्टीट्यूट है, Indian Institute of Spice Research regional station है, अपेंगाला कोडागू कर्नाटका में। इसकी वैरायटी है, ये तो मैंने बता दिया। I C R Indian cardamom research institute Malayadampuram Idukki Kerala में। I C R I one Malabar type है, early maturing dark green bold capsule. I C R two Mysore के टॉलरेंट टू एचुकल डिजीज है। I C R three Malabar tolerant to rhizome rot है। I C R four Malabar type है, suitable for low region. I C R five Malabar high oil content है। आई सी आर सिक्स क्या है, Malabar moderately tolerant to rot, thrips, borer and drought है। Cardamom research station Kerala agriculture university के अंदर पम पम्पादुमपारा इडुक्की केरला में है। P B one Malabar type early maturing variety with elongated capsule है। P B two Bazooka style bazooka type है जिसमें ग्रीन बोल्ट कैप्सूल है। कुछ वैरायटी निकाली गई regional horticulture research and extension centre university of agriculture and horticulture science Mudigere चिक्कमगलुरु कर्नाटक से। Mudigere one Malabar type and tolerant to shoot borer and thrips. Mudigere two Malabar type है suited to for cultivation in valley and Mudigere three Malabar tolerant to thrips and borers. अब इसकी प्लांटिंग कैसे करते हैं? कर्नाटका रीजन में टेन मंथ ओल्ड सीडलिंग को प्रेफर करते हैं और केरला और तमिलनाडु रीजन में एटीन मंथ ओल्ड सीडलिंग को प्रेफर करते हैं। इसके लिए सेट ट्री क्या है? Karuna, Bowronia arborea, Chandana bamboo, Toona ciliata, Najawal Syzygium commune, jackfruit का आर्टोकार्पस हेट्रोफाइलस। स्पेसिंग क्या रखते हैं? Three into three metre Mysore और बजुका कल्टीवर के लिए, one point eight to one point eight Malabar cultivar के लिए। इसका न्यूट्रिशन क्या होना चाहिए? नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम का ratio one twenty five, one twenty five, two fifty gram per hectare. Irrigated condition के लिए seventy five, seventy five, one fifty rainfed area के लिए। आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं, one is to one is to two, मतलब किस किस रेशियो में है। तो वहाँ पोटेशियम की थोड़ी कमी होती है तो पोटेशियम हमें ज़्यादा अमाउंट में चाहिए होता है। तो मेन पॉलिनेटिंग एजेंट क्या होता है? एपिस सेरेना, इंडिका और एपिस डोरसाटा। मेजर डिजीज एजुकल और कैप्सूल डॉट होता है। ये पाइथोप्थोरा स्पीसीज के थ्रू इन्फेक्टेड कैप्सूल क्या होता है? ग्रेनिस ब्राउन हो और डिके हो जाता है उसका। Rhizome rot, Pythium aphanidermatum, Fusarium oxysporum, Rhizoctonia solani. Tiller क्या होता है? ब्रिटल और ब्रेक ऑफ हो जाता है from the rhizome at bulbous base. इससे क्या हो जाएगा? इंटायर क्लम्प क्या हो जाएगा? कोलैप्स कर जाएगा। कट्टे जो कि वायरल डिजीज हैं, ट्रांसमिटेड होती है एफिड से, पेंटालो पेंटानोलिस निगर नर्वोसा। आप लोग देख सकते हैं नीचे ये कट्टे डिजीज का ये ये है फिगर है। मेजर पेस्ट क्या है? कार्डामोन थ्रिप्स, इसको थ्रिप्स कार्डामोमी और shoot capsule and panicle borer Conopscetus punctiferalis. Cardamom root grubs होता है Basilepta fulvicornis. Harvesting and processing, इस ये बियरिंग कब करता है? दो से तीन साल के बाद इसके सकर जो प्लांटिंग करते हैं उसके दो से तीन साल बाद ये ग्रो करना शुरू कर जाता है। और कैप्सूल राइपनिंग कब करता है? छः से सात महीने लगते हैं उसके फॉर्मेशन में। हार्वेस्टिंग पीरियड क्या होता है? जून जुलाई और जनवरी फरवरी तक केरला और तमिलनाडु रीजन में होता है। फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी क्या है? Dark green colour of rind, rind मतलब अपर पोर्शन और ब्लैक कलर की सीड हो जाना। कलर ऑफ कार्डामोन क्या होता है? In the is the process by which moisture of freshly harvested capsule is reduce from 80 to 10 to 12 percent through indirect heating. आप लोग जानती हैं, पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था कि हमें मॉइस्चर लेवल हमेशा 10 से 12 परसेंट के आसपास रखना है, क्योंकि उससे ज़्यादा रखेंगे तो इन्फेक्शन के चांसेस होते हैं। Maturity of capsule and curing temperature influence the color and quality of processed cardamom. During curing, a temperature range 40 to 45 degree Celsius is maintained during all the stage of drying, which help in good retention of green color. क्योंकि हमें क्यूरिंग के समय क्या करते हैं, उसको 40 से 45 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर मेंटेन ही रखना है। अगर उससे ज़्यादा कम करेंगे तो या तो उसमें कलर में काफ़ी ज़्यादा चेंज हो जाएगा, जो मार्केट के लिए या एक्सपोर्ट के लिए सही नहीं है।
और उसको धीमे धीमे उस टेम्परेचर को बढ़ाएंगे 50 टू 60 डिग्री सेल्सियस तक आखिरी दो घंटे में। उससे क्या हो जाएगा कि removal of floral remnant during polishing, during curing if temperature exceed the threshold level capsule develop brownish streak due to heat injury and increase in drying temperature also result loss of oil from the seed. आप लोग जानते हैं कि इसमें सीनियोल प्रेजेंट होता है, तो हमें क्या चाहिए, आ, हमें तो ऑयल्स भी चाहिए और ये और उसका क्वालिटी भी अच्छा होना चाहिए। अगर हम इससे ज़्यादा फिफ्टी सिक्सटी से ज़्यादा करेंगे तो उसका जो कलर है वो ब्रेक डाउन कर जाएगा और हीट इंजरी के होने की संभावना ज़्यादा है। कार्डामोन को ड्राई करते हैं दो मेथड से। अभी तो टेक्नोलॉजी आ गया, लेकिन इससे पहले जब टेक्नोलॉजी नहीं थी तो हम लोग करते थे सन ड्राइंग मेथड से। इसमें पाँच से छः दिन लगते हैं जनरली, कि जैसे सनलाइट अवेलेबिलिटी और ड्यूरेशन ऑफ सनलाइट पर डिपेंड करता है। नेचुरल ड्राइंग में green colour of capsule maintain नहीं हो पाता, क्योंकि देखिए इससे पहले मैंने क्या बताया कि हमें 40 से 45 डिग्री मेंटेन रखना है तभी वो ग्रीन कलर हो पाएगा। आप सोचिए कि अगर हम बाहर में रखेंगे तो कभी तो डे के दिन के समय काफ़ी ज़्यादा हीट हो जाएगा, फिर उसके बाद कभी हीट मतलब जो धूप का इंटेंसिटी है, जो सनलाइट की इंटेंसिटी है वो कम हो जाएगी, तो कभी ग्रीन कलर मेंटेन नहीं हो पाएगा। फ्लू क्यूरिंग में क्या है, it is one of the best method of drying by which high quality green cardamom can be obtained. A traditional firewood based curing house consist of furnace of burning the wood, flue pipe for conveying hot air and drying racks of string the tray. उसमें क्या करते हैं, एक हाउस ट्रेडिशनल हाउस बनाते हैं जिसमें क्या लकड़ी के पाइप से उसमें आ, आ, उसमें हीट प्रोवाइड करते हैं, लकड़ी का यूज़ करके फ्यूल करके उसमें हीट प्रोवाइड करते हैं। तो ड्राइंग चैम्बर एक डेवलप करते हैं 4.5 मीटर लेंथ का और विड्थ का, और उसमें प्रोडक्शन कैपेसिटी होती है दो टन का fresh cardamom. In general three to five four K G of firewood consume for drying one K G of fresh cardamom. अगर एक के जी फ्रेश कार्डामोन चाहिए तो तीन से चार के जी फायरवुड चाहिए। The capsule are evenly spread as a single layer on the tray. After stacking the tray on the racks in drying chamber, the curing room is closed. उसके क्या करते हैं, उस एक ट्रे पे रख देते हैं, ट्रे के ऊपर एक सिंगल लेयर में हम उसको कार्डामोन को डाल देते हैं। उसके बाद हॉट एयर जनरेट होता है फायरवुड से और वो फ्लू पाइप के थ्रू वहाँ तक पहुँचता है, और फिर जो फ्लोर है उससे तो कुछ सेंटीमीटर एबव में होता है। तो this process enhance the room temperature. ये रूम टेम्परेचर 45 टू 55 डिग्री सेल्सियस वो तीन से चार घंटे तक मेंटेन रखता है और कैप्सूल स्वेट करता है और वो अपना मॉइस्चर लूज़ कर देता है। जैसे ही वाटर वेपर ये जो मॉइस्चर है सब लूज़ हो जाएगा तो वेंटिलेटर को क्लोज कर देते हैं और टेम्परेचर जो टेम्प वहाँ इनसाइड है वहाँ forty to forty fifty five degree Celsius maintain रखते हैं अठारह से चौबीस घंटे तक, यानी एक दिन तक। In the final stage of curing temperature को वही सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव ले जाएंगे आखिरी एक, एक से दो घंटे में।
तो the temperature is raised to hasten the cleaning process by which debris like starch attached to capsule can be removed easily. इसका टेम्परेचर को ऊपर रखने का पीछे आखिरी में एक रीज़न तो ये है कि उसका कलर डेवलपमेंट होगा, और दूसरा रीज़न ये है कि उसके साथ जो भी डेब्रिस होंगे वो ईजिली रिमूव हो जाएंगे। Temperature inside the curing chamber is maintained around 65 degree Celsius to avoid splitting of the capsule and also prevent the loss of volatile oil. अगर 65 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा करेंगे तो वोलेटाइल ऑयल अपने आप रिमूव हो जाएगा, फिर हमें ऑयल क्वालिटी नहीं मिल पाएगी। अब जिस कंडीशन में हम लोग वही अच्छी क्वालिटी का ग्रीन कार्डामोन हमें कैसे 24 से 30 घंटे में मिल जाते हैं। According to size seven, six point five, six M M हम लोग उसको ग्रेडिंग कर लेते हैं। कुछ अदर प्रोडक्ट भी होते हैं जैसे कार्डामोन के सीड्स, ये डिकॉर्टिकेटिंग एंड द कैप्सूल, उसको डिकॉर्टिकेट करके ये कैसे होता है, using a plate mill, plate mill पे ला के उसको हम कार्डामोन को सीड को अलग कर लेते हैं। कार्डामोन का पाउडर बनाते हैं ताकि फूड प्रोडक्ट में उसका फ्लेवर दिया जाए। जैसे कहते नहीं कि ये इलायची वाला आइसक्रीम है या जैसे समथिंग, आप लोग इलायची के कुछ प्रोडक्ट की उससे फ्लेवर आने में ज़्यादा ईजिली हो जाए, पाउडर फॉर्म में अप्लाई कर सकें। बट द डिसएडवांटेज क्या होता है, ये एरोमा लूज कर देता है क्योंकि उसके में इसमें वोलेटाइल कंस्टिट्यूएंट होते हैं। कार्डामोन ऑयल क्या होता है, डिस्टिलेशन के थ्रू हम लोग ऑयल हम लोग एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। स्टीम डिस्टिलेशन सबसे कॉमन है। इसमें सीनियोल प्रेजेंट होता है, terpinyl acetate, A one eight cineole terpinyl acetate होता है, लिनालोल एसीटेट और लिनालोल ऑयल्स, ये हम लोग एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। Thank you. कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। अच्छा, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जैसे मिडिल ईस्ट में कार्डामोन का प्रिपेयर ट्रेडिशनल गावा या अरेबिका कॉफ़ी में भी करते हैं, उसको कार्डामोन का फ्लेवर्ड कॉफ़ी है। कार्डामोन कहाँ होता है, इडुक्की डिस्ट्रिक्ट। इडुक्की डिस्ट्रिक्ट में एक वाटर एक बहुत बड़ा डैम भी है, जो अभी हाल फिलहाल में केरला का फ्लड आया था उसमें इडुक्की डैम भी डैमेज हुआ था, इसलिए इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी रखा गया है, क्योंकि ये काफ़ी पुराना डैम है। MELCARD, mechanical economic low cost cardamom dryer, इसका फुल फॉर्म कहीं कहीं पूछता है। Volatile oil in cardamom seed six point six to ten point seven six percent होता है। एक के जी सीड कैप्सूल में फाइव हंड्रेड सीडलिंग होते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग लार्ज कार्डामोन देखेंगे, ठीक है। और थैंक यू फॉर वॉचिंग। अच्छा, एक चीज़ और बताना था कि कुछ बच्चे डिमांड कर रहे हैं कि हमें पीडीएफ चाहिए, तो मैं ऐसा करता हूँ कि मैं टेलीग्राम चैनल एक ओपन कर देता हूँ और आप लोग वहीं से आप लोग पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी जो जो मैंने क्वेश्चन पूछे हैं आप लोग कमेंट में, कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए, ताकि मुझे लगा, लगता रहे कि आप लोग चीज़ों को समझ रहे हैं। Thank you.